हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Class-7 की इंग्लिश बुक Golden Leaves का chapter number 4, the ballad of gum. अब ये बलाड क्या है? बलाड एक तरीके का सॉन्ग है जो कि एक स्टोरी प्रेजेंट करता है, ठीक है। जैसे पोयम लिखी, उसको पोयम जो है वो, जो स्टोरी है वो पोयम के फॉर्म में लिखते हैं और उसको सॉन्ग की तरह गाया जाता है। और ये ड्रामेटिक भी हो सकती है, फ़नी भी हो सकती है, रोमांटिक भी हो सकती है, ठीक है। यानी इसको हम मेनली म्यूज़िकल स्टाइल में इसको हम बोलते हैं। अच्छा, और काफ़ी सारी बलाड्स जो होती हैं, यानी इस तरह की जो पोएम्स होती हैं, वो काफ़ी बार अक्सर ऐसा होता है कि जो ऑथर होते हैं उसके वो अननोन होते हैं, पर इस केस में, इस चैप्टर के केस में हमारे पास ऑथर का नेम है। ऑथर का नेम है पीटर आर वॉल्फ रिच, ठीक है। तो आइए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। A dog wandered into a garden one day. A friendly old mutt did not look like a stray. एक ऑथर बताते हैं कि एक बार उनके गार्डन में एक डॉग जो है वो घूमते टहलते हुए आ जाता है। वो बहुत फ्रेंडली डॉग होता है और वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि वो इधर उधर का कुत्ता हो, मतलब वो एक स्ट्रे डॉग नहीं था, यानी कि वो एक सड़क पे टहलने वाला कुत्ता नहीं था, वो एक पेट डॉग जैसा लग रहा था। We never discovered whence he had come, but we brushed him and fed him and the kids called him Gum. बताते हैं ऑथर कि हमें नहीं पता, हमें कभी भी नहीं पता चला कि वो कहाँ से आया, ठीक है, वो कुत्ता उनके गार्डन में कहाँ से आया, कैसे पहुँचा, किसका था, वो कुछ भी नहीं जानते थे उसके बारे में, ठीक है। पर फिर भी हमने उसको अच्छे से नहलाया धुलाया, उसको खिलाया और जो आसपास के जो किड्स थे, जो आसपास बच्चे रहते थे, वो उसको गम बुलाते थे। Now as family members, even dogs must work hard, so we put Gum on duty next door in our yard. फिर कोई भी जो भी फैमिली मेम्बर्स होते हैं उनको कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है, है ना। तो इसी तरीके से डॉग्स को भी काम करना पड़ता है। अभी जो डॉग था ये इनके लिए इनका बिल्कुल फैमिली मेम्बर जैसा हो गया था, ठीक है। तो इन्होंने भी गम को क्या किया, आ, काम पे लगाया। इन्होंने गम को आ, अपना जो यार्ड था उसकी रखवाली करने के लिए लगा दिया उसको, ठीक है। Bright eyed and watchful by night and by day, but not much a guard dog, I am sorry to say. फिर बताते हैं कि हाँ, वो डॉग जो था वो, अ, अ, उसकी जो आँखें थी वो बहुत ज़्यादा ब्राइट थी और वो रात में भी जागता था, बट वो कहता है कि पर फिर भी मुझे अफसोस होता है कि वो गार्ड वाला जो कुत्ता होता है, जो कुत्ते जो रखवाली करते हैं, वो बिल्कुल भी उस तरह का था ही नहीं।
He barked at the cats and he would bark at a toad. वो कैट्स पर भी भौंकता था, ठीक है। उसके अलावा वो छोटे छोटे खर जो कछुए होते हैं, मेंढक होते हैं, सॉरी टोड मतलब मेंढक, ठीक है, मेंढकों पे भौंकता था। He barked at the cattle outside on the road. वो जो जो गम था वो जो जानवर रोड पे जा रहे होते थे वो उन पर भी भौंकना शुरू कर देता था। He barked at the horses, so where did he fail? You see, Gum liked people and he just wagged his tail. अब ये जो डॉग था ये हॉर्सेस पे भी बार्क कर रहा था, पर ऑथर को ये नहीं समझ में आता था कि ये हमेशा फेल क्यों हो जाता था। ये ऐसा इसलिए होता था, जो गम था वो सभी लोगों, सभी जो लोग थे उसे बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। वो किसी से भी मिलता था, कोई भी इंसान मिलता था, बस उसके सामने अपनी पूँछ हिलाना शुरू कर देता था। देखो ये डॉग का एक जनरल बिहेवियर होता है, जब कुत्ता जीभ निकाल के और टेल हिलाता है तो वो फ्रेंडली डॉग है, ठीक है। ऐसा नहीं कह कहा जा रहा है कि डॉग्स के पास आपको इस तरह से जाना है, बट इस तरह की हरकतें जैसे जो डॉग्स करते हैं ये बिहेवियर फ्रेंडली बिहेवियर दर्शाता है। तो यहाँ पर गम का भी ऐसा ही सेम बिहेवियर था, वो भी अपनी पूंछ हिला करके अपना फ्रेंडली बिहेवियर दिखाता था लोगों के साथ। He liked the yard labor, an amiable bunch. They fed our dog tidbits and scraps from their lunch. ये जो लेबर थे यार्ड में जो उसके काम करते थे वो भी इसे बहुत पसंद करते थे, ठीक है। इस ऐसा इसलिए था क्योंकि वो एक तो ये डॉग जो था बहुत फ्रेंडली डॉग था, तो लेबर्स भी इसके साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हो जाते थे। तो जो लेबर्स थे वो अपने लंच में से छोटे बहुत टिडबिट्स यानी छोटे छोटे टुकड़े अपने लंच के इसको डाल दिया करते थे, ठीक है। Gum wolfed it all down, but to our dismay he seemed to get fatter which with each passing day. जो गम था वो बहुत ज़्यादा, मतलब वो जो फूड होता था जो भी उसको डाला जाता था पूरा भर भर के, मुंह भर भर के खा लेता था। और फिर इन्हें सबको अफसोस होता था कि ये सब खा तो लेता है पर ये दिन दिन पर दिन ये मोटा होता जा रहा है, ठीक है, क्योंकि गार्ड गार्ड वाला डॉग तो था नहीं है, गार्डिंग करता नहीं था, खाता था और इतना लोगों से, लोगों के पास अपनी टेल जो है वो वैग करता रहता था, ठीक है, क्योंकि ये लोगों को बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये फ्रेंडली डॉग था, ठीक है। इन शॉर्ट जो गम था वो एक फ्रेंडली डॉग था। Then one night when Gum was laid at his ease, a burglar crept in just as quiet as you please. फिर एक दिन जो गम था वो बड़े आराम से लेटा हुआ था, अपना आराम कर रहा था, ठीक है। तभी एक जो बर्गलर होता है वो चुपचाप जो है अंदर घुसने की कोशिश करता है, क्रेप्ट यानी चुपचाप घुसने की कोशिश करता है। He saw no alarm, heard no siren howling, no guard dog for sure, they would be barking and growling. अभी जो बर्गलर था, यानी जो चोर था, इसने देखा, इसको लगा कि लग रहा है कोई भी अलार्म नहीं है, कोई भी हाउलिंग नहीं हो रही है, यानी कोई भी गुर्राने की आवाज़ें नहीं आ रही हैं या भौंकने की आवाज़ें नहीं आ रही हैं, यानी वो श्योर हो गया था कि यहाँ पे कोई भी डॉग वॉग नहीं है जो इसके ऊपर भौंकेगा और जान पाएगा कि यहाँ पर ये आया है, ठीक है। But Gum was awake and he and he had seen him all right, delighted with company this time of night. पर ये जो गम था, क्योंकि ये फ्रेंडली डॉग था, इसने उस बर्गलर को देख लिया था और देखने के बाद ये जो है ये बहुत ज़्यादा खुश हो गया था, ठीक है। क्यों खुश हो गया था? क्योंकि रात का समय था, अब उसको अपने साथ कंपनी में एक बंदा और मिल गया था, है ना। He flew through the yard, uh, his new friend to greet, and his uh, weight bowled the burglar right off, uh, right off of his feet. अब ये जो गम था ये दौड़ते हुए जो है यार्ड से, यार्ड में दौड़ते हुए अपने न्यू फ्रेंड को ग्रीट करने के लिए जा रहा था, यानी उसको हेलो हाई करने के लिए जा रहा था, ठीक है। वो दौड़ते दौड़ते जा रहा था और वो बर्गलर को, बर्गलर के पास उसने दौड़ना शुरू कर दिया और फिर बर्गलर को उसने गिरा भी दिया। The intruder got up and ran off with a wail. जो बर्गलर था उसने देखा कि अरे ये कुत्ता जो है इसने तो मुझे गिरा दिया, पर वो तो अपना फ्रेंडली बिहेवियर दिखा रहा था, वो उसके ऊपर जंप करा था उसको उसके साथ खेलने के लिए, बर्गलर के साथ खेलने के लिए, पर बर्गलर जो था वो गिर गया था। और इंट्रूडर, यहाँ पर इंट्रूडर भी वही है जो चुपचाप घर में घुस आता है, उसको इंट्रूडर बोलते हैं, ठीक है। तो जो बर्गलर था वो उठा और वहाँ से भागना शुरू कर दिया तुरंत। And Gum right behind him still wagging his tail. और जो गम था वो अभी भी अपनी टेल हिला रहा था, अपनी पूंछ हिला रहा था और उसके पीछे पीछे भाग रहा था। He departed the yard, he would come into the burglar like a champion athlete clearing a hurdle. अभी जो इंट्रूडर था, जो बर्गलर था, जो चोर था, वो यार्ड से भागते हुए कूद कूद फांद के, वो फेंसेस से कूद फांद के बाहर निकल जाता है, जैसे एक चैम्पियंस दौड़ रहे होते हैं, वो बिल्कुल इतनी तेज़ी से दौड़ते हुए वहाँ से उनके यार्ड से बाहर निकल जाता है। But Gum couldn't jump gates, so sadly instead he pick up the thief's wallet and went back to the bed. अब जो गम था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ओवरवेट था, मोटा था, वो गेट को तो जंप नहीं कर सकता था क्योंकि वो ओवरवेट था, तो इसीलिए वो बेचारा जो है थीफ का वॉलेट जो है ज़मीन पर गिर जाता है जब थीफ पार कर रहा होता है फेंसेस को, है ना। तो ये जो गम है ये उसका वॉलेट उठाता है, अपने मुंह में दबाता है और वापस से अपने बिस्तर पर आके लेट जाता है। Next morning the evidence everyone viewed when Gum bought, uh, uh, brought it to us just a little bit chewed. अगले दिन सुबह सुबह सभी को एविडेंस मिलता है और सभी लोग देखते हैं, ठीक है। क्या देखते हैं कि जो गम है उस वो एक वॉलेट है उसके पास, वो दिखाता है वॉलेट, और जो वॉलेट होता है वो थोड़ा बहुत च्यूड होता है, यानी कि चबाया हुआ होता है। क्यों कुत्ते जूते चप्पल चबा जाते हैं, है ना, तो ऐसा क्यों करते हैं डॉग्स? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उनके जो दांत होते हैं वो बहुत ज़्यादा नुकीले होते हैं और पूरा टाइम बढ़ते रहते हैं। इसीलिए जो डॉग्स होते हैं, जो पेट्स होते हैं, वो किसी भी रबर वाली चीज़ को चबाते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसीलिए जो गम है उसने इस वॉलेट को थोड़ा बहुत चबाया हुआ है। Once given the wallet, the police did not fail to capture the burglar and put him in jail. जैसे जब एक बार वॉलेट मिल जाता है तो जो पुलिस है उनको भी चोर पकड़ने में बड़ी ही आसानी हो जाती है और जो चोर है उसको पकड़ लेते हैं और उसे जेल में भी डाल देते हैं। His confession like wildfire spread through the town how a big vicious dog, a guard dog had knocked the thief down. फिर जो चोर होता है उससे कन्फेशन लिया जाता है कि कैसे क्या करने गए थे तुम, तो वो कन्फेस करता है कि उसको जो है एक कुत्ते ने दौड़ा लिया था, वो किसी कहीं पर चोरी करने जा रहा था। तो ये जो बात होती है गम की ब्रेवरी की जो बात होती है वो आग की तरह पूरे शहर में, वाइल्ड फायर का मतलब हो गया आग की तरह पूरे शहर में फैल जाती है और सब लोग यही सोचने लगते हैं कि जो हमारा जो डॉग है, जो गम है, वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक डॉग है, ठीक है, और उसने तो एक थीफ को भी नॉक डाउन कर दिया, यानी कि पकड़ लिया उसको। We all howled with laughter when we heard the story and Gum was our hero, he was basking in glory. ये सारी ही जो भी उसके लिए, गम के लिए जो भी ये बातें हो रही थी पूरे टाउन में कि ये तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक वाला डॉग है, ये सब बातें जो फैमिली थी पोएट की, ये सब सुन सुन के बहुत ज़्यादा हंस रहे थे और उन और उनके लिए अब जो गम था वो एक हीरो की तरह हो गया था, ठीक है, उस बहुत ज़्यादा वो खुश थे इस चीज़ से। There has uh, uh, there's uh, been no attempt since the burglar uh, since the burgle our yard, for everyone knows now that Gum is our guard. और उसके बाद से कोई भी चोरी हमारे यार्ड में आज तक कोशिश भी नहीं करी गई है, क्योंकि सब लोग अब जानते हैं कि हमारे यार्ड में जो गार्ड गार्ड का काम जो है वो गम कर रहा है। तो स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर का एंड था। आई होप आप सभी को इस चैप्टर का जो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करते हैं। How did Gum become the become the family's pet? जो गम था वो फैमिली पेट कैसे बन गया था? Gum became the family's pet when he wandered into the garden one day and they took him in, brushed him, fed him and the kids named him Gum. तो जो गम था ये फैमिली पेट ऐसे बन गया था कि एक दिन वो वहाँ पर घूमते टहलते उनके गार्डन में पहुँच गया था। तो इसीलिए जो पेट की जो ऑथर की जो फैमिली थी उन्होंने उसको रख लिया था, उनको उसको नहलाया धुलाया, खाना पीना खिलाया और जो किड्स थे उसको गम बुलाने लगे थे। What duty was given to Gum? Gum को क्या ड्यूटी मिली थी? Gum was given the duty of guarding the family's yard, यानी कि गम को ड्यूटी मिली थी कि वो घर का जो यार्ड है उसकी रखवाली करे। Why does the poet say that Gum was not much of a guard dog? The poet, uh, uh, poet ऐसा क्यों कहता है कि जो गम था वो एक गार्ड वाला कुत्ता नहीं था, यानी कि वो रखवाली करने वाला कुत्ता नहीं था, ऐसा उन्होंने क्यों बोला था? The poet says that Gum was not much of a guard dog because he barked at animals and wagged his tail at people, showing that he was friendly rather than fierce. तो जो गार्ड हैं, जो पोएट हैं, वो ये बताते हैं कि जो गम है वो एक तरीके का गार्ड डॉग इसलिए नहीं है क्योंकि वो ज़्यादातर जानवरों पर भौंकता है, लोगों को देख करके वो पूँछ हिलाता है, यानी कि वो एक फ्रेंडली डॉग है, ना कि एक खतरनाक डॉग है। ठीक है, फियर्स का मतलब हो गया खतरनाक या डरावना। Whom does the poet call an amiable bunch? किसको बोल रहे हैं पोएट यहाँ पर amiable bunch? The poet calls the yard labourers an amiable bunch. तो जो पोएट हैं वो यार्ड के लेबरर्स को एमिएबल बंच बोल रहे हैं। Why did Gum get fat? Gum मोटा क्यों हो गया था? Gum got fat because the yard labourers fed him tidbits and scraps from their lunch. क्योंकि जो गार्ड लेबरर्स थे, यार्ड के जो लेबरर्स थे, वो उसको, गम को टिडबिट्स, छोटे बहुत टुकड़े उसको अपने लंच के डाल दिया करते थे और जो गम था उनको खा जाया करता था, है ना, ऐसे ही होता था। What gave the burglar the confidence to enter the poet's home? तो बर्गलर को क्या, कैसे कॉन्फिडेंस मिला था कि वो पोएट के घर में घुस सके? The burglar had the confidence to enter the poet's home because he saw no alarms or heard any siren howling and he assumed that there were no guard dogs. जो बर्गलर था उसको कॉन्फिडेंस इसलिए आ गया था क्योंकि उसने किसी भी तरह का अलार्म या किसी भी तरह का सायरन नहीं सुना था और इसके अलावा उसकी वजह से उस, उसने ये भी सोच लिया था कि लग रहा है यहाँ पर कोई गार्ड डॉग नहीं है। What did Gum do when he saw the burglar? Gum ने क्या किया जब उसने बर्गलर को देखा? When Gum saw the burglar, he flew through the yard to greet him, knocking the burglar off his feet. जब बर्गलर, जब गम ने बर्गलर को देखा तो वो दौड़ते हुए यार्ड में उसको ग्रीट करने के लिए आया, हेलो हाय बोलने के लिए आया और ऐसा बोलते बोलते वो जो है बर्गलर के ऊपर कूद जाता है और बर्गलर ज़मीन में गिर जाता है। Who is compared to a champion athlete and why?
तो यहाँ पर चैम्पियन एथलीट किसे बोला गया है? Come Gum is compare to a champion athlete because he clear the hurdle of escaping the yard to chase the burglar. तो यहाँ पर गम को चैम्पियन एथलीट बोला गया है क्योंकि वो जो हर्डल्स हैं उसको क्रॉस करके चेस कर रहा है बर्गलर को। What was the evidence that Gum had collected? Gum ने क्या एविडेंस कलेक्ट किया था? तो the evidence that Gum had collected was the burglar's wallet which Gum brought to the family. यानी उसने वॉलेट लिया था, ठीक है, जब वो वहाँ यार्ड को कूद के भाग रहा था। How did the burglar describe Gum in his confession? What was uh, the irony in this confession? तो यहाँ पर बर्गलर ने गम को, को अपने कन्फेशन में किस तरह से डिस्क्राइब किया था और क्या आयरनी थी उसके कन्फेशन में? In his confession, the burglar described Gum as a big vicious guard dog that knocked him down. The irony in this confession is that Gum was actually a friendly dog who wagged his tail instead of attacking. तो यहाँ पर गम को डिस्क्राइब किया है एक बड़े ही विशियस गार्ड डॉग के नाम से, ठीक है, जिसने उसको गिरा दिया था। यहाँ पर आयरनी यही है कि जो गम था वो एक्चुअली में एक फ्रेंडली डॉग था जो कि लोगों को देख करके अपनी पूंछ हिलाता था, ना कि उनको अटैक करता था। चूज़ द करेक्ट ऑप्शन. अब इसमें से करेक्ट ऑप्शन चूज़ करना है। Which of these describe the dog? अब यहाँ पर गम को क्या डिस्क्राइब करता है? गम एक फ्रेंडली डॉग था, ठीक है, और इसके अलावा वो एक स्ट्रे डॉग था, पर वो एक फ्रेंडली डॉग ज़्यादा था, ठीक है। फ्रेंड, वो एक स्ट्रे डॉग बिल्कुल भी नहीं था, सॉरी, यहाँ पर स्ट्रे डॉग भी नहीं आएगा, स्मॉल डॉग भी नहीं आएगा, फियर्स डॉग भी नहीं आएगा, वो एक फ्रेंडली डॉग था। The yard laborers were, were an amiable bunch. What is the meaning of amiable bunch? तो जो गार्ड लेबरर्स थे वो एमिएबल बंच थे। यहाँ पर एमिएबल बंच का मतलब क्या है? एमिएबल बंच का मतलब फ्रेंडली है। Why did Gum jump on the burglar? Gum जो था बर्गलर पे क्यों कूदा था? क्योंकि वो उससे फ्रेंडली होना चाह रहा था। He was being friendly. Okay. What I, what item belonging to the burglar did Gum found? तो बर्गलर का कौन सा आइटम गम को मिला था? तो बर्गलर का आइटम उसको वॉलेट मिला था, ठीक है, गम को उसका वॉलेट मिला था। Reference to context. But we brushed him and fed him and the kids call him Gum. Which two adjectives are used to describe the dog just after the extract? The two adjectives used to describe the dog just after the extract are friendly and old. यानी कौन से दो एडजेक्टिव्स का इस्तेमाल किया गया है ओल्ड को डिस्क्राइब करने के लिए इस एक्सट्रैक्ट।
के बाद, यानी कि यहाँ पर फ्रेंडली और डॉग को डिस्क्राइब किया गया है।
What did Gum do when he saw the other animals? Gum क्या करता था जब वो दूसरे जानवरों को देखता था? When Gum saw the other animals, he barked at them, यानी वो उन पर भौंकने शुरू कर देता था। How did he treat people differently? तो जो गम था वो लोगों को अलग तरीके से कैसे ट्रीट करता था? तो the Gum treated people differently by wagging his tail and showing friendliness towards them, यानी वो अपनी पूंछ हिला करके उन और उनके साथ फ्रेंडली बिहेवियर अपना शो किया करता था। How did the yard labourers treat Gum? जो यार्ड के लेबरर्स थे वो गम को कैसे ट्रीट करते थे? The yard labourers treated Gum kindly and fed him tidbits and scraps from their lunch, यानी वो बहुत काइंडली उसके साथ बिहेव करते थे और अपने लंच के छोटे बहुत टुकड़े खाने का उसको डाल दिया करते थे। Then one night when Gum was laid at his ease, a burglar crept in just as quiet as you please. Why did the burglar assume that there were no guard dogs in the house? Burglar ने ऐसा क्यों अज्यूम किया था कि वहाँ पर कोई भी गार्ड डॉग नहीं है? The burglar assumed that there were no guard dogs in the house because he saw no alarms or heard any siren howling, क्योंकि उसने कोई भी अलार्म्स नहीं सुने थे, कोई भी सायरन की आवाज़ें नहीं सुनी थी। What did Gum what did Gum feel at the sight of the burglar? What he, did he do? Gum को कैसा फील हुआ था जब उसने बर्गलर को देखा था? उसको उसके देखने के बाद क्या किया था? The Gum felt delighted at the sight of the burger, uh, burglar. He flew through the yard to greet him. जो गम था वो बहुत खुश हुआ था उसको देख करके और उसको मिलने के लिए वो यार्ड में दौड़ते हुए उसको ग्रीट करने के लिए गया था। Was the burglar frightened at the sight of Gum? What did the burglar do? क्या बर्गलर जो था वो गम को देख करके डर गया था? फ्राइटेंड मतलब डर गया था, और उसने क्या किया था? The burglar was frightened at the sight and at the sight of Gum and ran off with a wail. जो बर्गलर था वो उसको देख करके डर गया था, फ्राइटन हो गया था, ठीक है, डर गया था और, और दौड़ते हुए वो वहाँ से भाग गया था। What misunderstanding did the burglar have? Burglar को क्या मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी? The burglar misunderstood Gum's friendliness as an attack by a big vicious guard dog. जो बर्गलर था उसको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी कि जो गम है वो एक फ्रेंडली डॉग नहीं है क्योंकि उसने उसके ऊपर अटैक किया था। वैसा सोच रहा था कि एक बहुत बड़ा भयानक गार्ड डॉग है, ठीक है, क्योंकि वो एक मोटा जानवर भी था, है ना। What proves that the poet's family was kind to the dog? यानी पोएम से हमें कैसे प्रूफ मिलता है कि जो पोएट की फैमिली थी वो उस डॉग के साथ फ्रेंडली थी, कैसे थी? The poet's family brushed the dog, fed him and even gave him a name, showing their kindness toward him. यानी कि जो पोएट की फैमिली थी उसको खाना खिलाती थी, उसको ब्रश करती थी, उसको नाम भी दिया था। इन सभी चीज़ों से ये पता चलता था कि वो उसके साथ काइंड हैं।
How did Gum treat people differently from other animals? ये क्वेश्चन पहले भी आ, आ चुका है कि गम कैसे अदर एनिमल्स को और uh, जो पीपल थे उनको कैसे डिफरेंटली ट्रीट करता था। तो गम जब जानवरों को देखता था तो भौंकता था और जब इंसानों को देखता था तो अपनी टेल को वैग करता था, यानी हिलाता था। Gum treated people with friendliness and wagged his tail while he barked at other animals. What did Gum feel when he could not follow the burglar beyond the gates? What impression can be formed of Gum's nature? Gum को कैसा फील हुआ था जब वो बर्गलर को गेट के और आगे तक नहीं चेस कर पाया था? यहाँ से गम का क्या इंप्रेशन पता चलता है, उसका नेचर कैसा है? Gum felt sad when he could not follow the burglar beyond the gate. Gum को बहुत उदासी फील हुई थी क्योंकि वो बर्गलर को गेट के आगे फॉलो नहीं कर पाया था। This shows that he was loyal and determined to protect his family even though he physically could not go further. इससे ये पता चलता है कि वो बहुत ज़्यादा लॉयल है और अपनी फैमिली के डिटर्मिन्ड है, चाहे वो फिजिकली फिट क्यों ना हो, ठीक है, क्योंकि वो नहीं आगे जा पाया था इसीलिए। How does the idea that appearances are often deceptive apply to this poem? अब यहाँ पर ये जो आइडिया है कि जो अपीयरेंसेस होते हैं वो डिसेप्टिव होते हैं, इसको कैसे अप्लाई किया गया है पोएम में? The idea that appearances are often deceptive applies to this poem as Gum was seen as not much of a guard dog because of his friendly nature, but he ultimately proved everyone wrong by protecting the family and catching the burglar. यहाँ पर जो अपीयरेंस है उसको डिसेप्टिव इसलिए बताया गया है क्योंकि वो जो गम था वो एक गार्ड डॉग की तरह बिल्कुल भी नहीं था, वो बहुत ज़्यादा फ्रेंडली नेचर का था, पर लास्ट में हर किसी को उसने रॉन्ग प्रूफ किया जब उसने अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट किया और बर्गलर को पकड़वाने में मदद की, है ना, भले ही वो चाहे कितना ही बाय मिस्टेक वो पकड़वा पाया हो, है ना। तो यही स्टोरी, ये एंड है स्टोरी का। आई होप आप सभी ने इसके क्वेश्चन आंसर्स को नोट डाउन कर लिया होगा। इसकी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। कोई भी क्वेरी है कमेंट सेक्शन में जा कर के लिख सकते हैं। सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इसके नेक्स्ट चैप्टर का ज़रूर वेट करें। Thank you.